गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स आज हम भारतीय संघीय व्यवस्था की प्रकृति के बारे में अध्ययन करेंगे। Indian Federal System क्या है, इसके बारे में अध्ययन करेंगे। इससे पहले मैं आपको बता दूँ कि दो प्रकार की शासन प्रणालियाँ पाई जाती हैं, एक तो संघात्मक शासन प्रणाली, दूसरी एकात्मक शासन प्रणाली। भारतीय जो संघीय व्यवस्था में है, उसमें दोनों प्रकार के लक्षण पाए जाते हैं, संघात्मक शासन प्रणाली के भी और एकात्मक शासन प्रणाली के भी। लेकिन इससे पहले हमको संघीय व्यवस्था का अर्थ क्या है, संघीय व्यवस्था है क्या, इसके बारे में अपनों का अध्ययन करना पड़ेगा। तो डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जी ने संघीय व्यवस्था के बारे में बताया, संघ राज्यों के ढीले ढाले संबंधों की लीग नहीं है, न ही राज्य संघ के अभिकरण है। संघ तथा राज्य दोनों संविधान द्वारा निर्मित हैं, दोनों को संवैधानिक सत्ता प्राप्त है, अपने क्षेत्र में एक दूसरे पर आश्रित नहीं है, एक को सत्ता दूसरे के अधिकारों के समकक्ष है। प्रशासन की इस प्रणाली को संघीय व्यवस्था शासन प्रणाली कहते हैं। अब इसका अर्थ क्या है संघीय व्यवस्था का अर्थ? संघवाद अंग्रेजी के फेडरलिज्म शब्द का हिंदी अनुवाद है। यह शब्द लैटिन के फोइटस शब्द से लिया गया है, जिसका अर्थ संधि अथवा समझौता होता है। इसका मतलब क्या हुआ संघीय व्यवस्था में भी समझौता या संधि। संघीय व्यवस्था का मुख्य वो क्या है? समझौता या संधि के आधार पर है। हैमिल्टन ने बताया इसके बारे में, संघात्मक शासन राज्यों का ऐसा समुदाय है जो नए राज्यों का निर्माण करता है। इसी प्रकार मॉन्टेस्क्यू के अनुसार संघात्मक शासन एक ऐसा समझौता है जिसके द्वारा बहुत से एक जैसे राज्य एक बड़े राज्य के सदस्य बनने को तैयार हो जाएं। अब संघीय व्यवस्था दो प्रकार से अस्तित्व में आती है। संघीय व्यवस्था कितने प्रकार से अस्तित्व में आती है? दो प्रकार से। पहली व्यवस्था, संघों का निर्माण स्वतंत्र राज्यों द्वारा किया जाता है। पहला क्या है? संघों का निर्माण क्या होगा? स्वतंत्र राज्यों के द्वारा किया जाएगा। इसका कारण क्या है? ये सामान्यतः अपनी सुरक्षा, राजनीतिक, आर्थिक उद्देश्यों की प्राप्ति, उद्देश्यों को पारस्परिक सहयोग द्वारा प्राप्त करना चाहते हैं। मतलब स्वतंत्र राज्यों का निर्माण होगा, लेकिन ये पारस्परिक सहयोग में रहेंगे आपस में, जैसी व्यवस्था अमेरिका में पाई जाती है। दूसरी, इस व्यवस्था के अंतर्गत केंद्र सरकार द्वारा प्रांतों को स्वायत्तता प्रदान की जाती है। इस व्यवस्था में क्या किया जाता है? केंद्र सरकार द्वारा प्रांतों को स्वायत्तता दी जाती है, जिसमें एकात्मक व्यवस्था संघात्मक व्यवस्था में परिवर्तित हो जाती है। एकात्मक व्यवस्था किसमें हो जाती है? संघात्मक व्यवस्था में। ऐसी संघीय व्यवस्था कनाडा में देखी जाती है। अब भारतीय अब भारतीय संघीय व्यवस्था की प्रकृति के बारे में अपने को पढ़ना है। तो आपको मैं बता दूं, भारतीय संघीय व्यवस्था अपने आप में एक विशिष्ट संघीय व्यवस्था है। यद्यपि संविधान द्वारा संघ राज्य की स्थापना की, संविधान द्वारा संघ राज्यों की स्थापना की गई है, लेकिन इसमें फेडरेशन शब्द का प्रयोग कहीं नहीं किया। किसका शब्द, किस शब्द का प्रयोग नहीं किया गया? फेडरेशन शब्द का प्रयोग कहीं नहीं किया गया। तो संविधान के प्रथम अनुच्छेद में राज्यों का संघ क्या बताया गया? राज्यों का संघ, यूनियन ऑफ स्टेट्स शब्दावली प्रयोग में लाई गई, जिसका महत्व स्पष्ट करते हुए डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने संविधान सभा में कहा था, प्रारूप समिति द्वारा यह शब्दावली का प्रयोग यह स्पष्ट करने के लिए किया गया कि यद्यपि भारत एक संघ है, मतलब एक संघ तो है ये, लेकिन यह संघ राज्य की, यह संघ राज्य किसी प्रकार के पारस्परिक समझौते, ये कोई समझौते का परिणाम नहीं है, बल्कि संघ राज्य समझौते का परिणाम न होने के कारण किसी भी राज्य को संघ से अलग करने का अधिकार नहीं है। क्या नहीं है? संघ समझौते का परिणाम नहीं होने की वजह से संघ राज्य को, राज्य को संघ से अलग करने का अधिकार नहीं है। भारतीय संघीय व्यवस्था इस अर्थ में एक विशिष्ट संघीय व्यवस्था है जिसमें कुछ लक्षण संघात्मक शासन व्यवस्था के हैं तथा कुछ लक्षण एकात्मक शासन व्यवस्था के हैं। तो आज बच्चों हम यहाँ भारतीय संविधान के संघात्मक लक्षण कौन-कौन से हैं उनके बारे में अध्ययन करेंगे। तो इसका सबसे पहला लक्षण है लिखित एवं कठोर संविधान। कैसा संविधान? लिखित एवं कठोर। भारत का संविधान लिखित है, कठोर है। <clears throat> कठोर इस मायने में है क्योंकि भारतीय संविधान की जो संशोधन प्रक्रिया है एक विशिष्ट प्रकार की संशोधन प्रक्रिया अपनाई गई है। यह संशोधन प्रक्रिया भारतीय संविधान को कठोर संविधानों की श्रेणी में रख देती है। संविधान संशोधन की प्रक्रिया तथा सामान्य नियम निर्माण प्रक्रिया में भिन्नता है। संविधान के कुल मूल रूप में 22 भाग तीन सौ पचानवे अनुच्छेद तथा 8 अनुसूचियां हैं। संघ व राज्य के संबंध में विस्तृत वर्णन के कारण संविधान का प्रलेख लंबा है। चूंकि राज्य इकाइयों का पृथक कोई संविधान नहीं है, अतः इस संबंध में भी यह व्यवस्था की गई है कि संविधान में संघ राज्य की शक्तियां परिवर्तन संघ सरकार या राज्य सरकार की स्वतंत्र इच्छा से नहीं अपितु दोनों की सहमति से संभव है। यहाँ कठोर किस लिए है? इसलिए कठोर माना गया है इस संविधान को क्योंकि जो संविधान में संशोधन है वो राज्य और संघ सरकार दोनों के सहयोग से या ही सहमत, ये दोनों की सहमति से ही इसमें परिवर्तन किया जा सकता है, इसलिए अपना आप में ये कठोर संविधान है। इसकी दूसरी विशेषता है दोहरी शासन व्यवस्था, ड्यूल पॉलिटी। संघात्मक शासन व्यवस्था में केंद्र व राज्य के रूप में दोहरी शासन व्यवस्था होती है, जिसमें दोनों सरकार की शक्तियों व अधिकार क्षेत्र संविधान द्वारा निर्धारित होते हैं। इसमें क्या होता है कि संविधान के द्वारा केंद्र और राज्य दोनों की शक्तियों का अलग अलग निर्धारण किया गया है। वे अपने अपने अधिकार संविधान से प्राप्त करते हैं। किससे प्राप्त करते हैं? संविधान से, तथा एक दूसरे के क्षेत्र में हस्तक्षेप नहीं करते हैं, क्योंकि दोनों शक्तियां किससे प्राप्त करते हैं? संविधान से प्राप्त करते हैं, इसलिए एक दूसरे के अधिकार क्षेत्र में वो हस्तक्षेप नहीं करते हैं। तीसरी विशेषता है संघ राज्यों में शक्तियों का विभाजन। संघीय व्यवस्था की भावना के अनुकूल भारतीय संविधान द्वारा भी संघ व राज्यों की इकाइयों के मध्य शक्तियों का स्पष्ट विभाजन किया गया है। शक्तियों के स्पष्ट विभाजन में क्या है, तीन अनुसूचियों में बांट, तीन सूचियों में बांटा गया है इसको। संविधान के जो मूल रूप था उसमें संघ सूची, राज्य सूची और समवर्ती सूची। तो संघ सूची में मूल उसमें सत्तानवे विषय थे। कौन कौन से विषय थे जिसमें से मैं कुछ बताता हूँ आपको। कानून कुछ विषय हैं, सुरक्षा, विदेशी मामले, युद्ध, शांति, रेलवे, अखिल भारतीय सेवाएं, डाक तार इत्यादि। इन विषयों के ऊपर कानून बनाने का अधिकार केवल संसद को है। जो संघ सूची के जो विषय हैं, इन विषयों पर कानून बनाने का अधिकार केवल संसद को है। दूसरी राज्य सूची, इसमें छियासठ विषय थे। इसमें केंद्र और राज्य सरकार दोनों, कौन सी? केंद्र सरकार, केंद्रीय संसद और राज्य के विधानमंडल दोनों कानून बना सकते हैं इनमें। और दोनों द्वारा बनाए गए कानूनों में यदि इनके द्वारा, दोनों के द्वारा बनाए गए कानूनों में यदि कोई विरोध उत्पन्न हो जाता है, क्या हो जाता है, कोई विरोधाभास आ जाता है, विरोध उत्पन्न हो जाता है, तो ऐसी स्थिति में केंद्रीय संसद द्वारा जो कानून बनाए गए हैं वो कानून ही मान्य होंगे। राज्य विधानमंडलों द्वारा बनाए गए कानून स्वतः ही समाप्त हो जाएंगे। तीसरी समवर्ती सूची, इसमें समवर्ती सूची में कितने? सैंतालीस विषय हैं। कितने विषय हैं? सैंतालीस विषय। इसमें संघ और राज्य दोनों को कानून बनाने का अधिकार है, लेकिन यदि कोई राष्ट्रीय महत्व का विषय है, किसका? राष्ट्रीय महत्व का विषय है, तो उसके ऊपर केवल संघीय संसद ही कानून बना सकती है, ना कि राज्य कानून बना सकते हैं। चौथी और है एक इसमें, वो है अवशिष्ट शक्तियां। कौन सी है? अवशिष्ट शक्तियां। इन शक्तियों, ये अवशिष्ट शक्तियां हैं, ये संसद के पा-, पास है। इसमें जो भी कोई विषय आएगा उसके ऊपर कानून बनाने का अधिकार किसको है? केवल भारतीय संसद को है। चौथा है संविधान की सर्वोच्चता। भारतीय संसद द्वारा राज्य विधानमंडल अपनी शक्तियों से प्राप्त करते हैं, क्योंकि संविधान ही देश का सर्वोच्च कानून है। इसका मतलब क्या हुआ? भारतीय संसद तथा राज्य विधानमंडल, भारतीय संसद और राज्यों के जो विधानमंडल हैं वो अपनी शक्तियां कहाँ से प्राप्त करते हैं? संविधान से, क्योंकि संविधान ही देश का सर्वोच्च कानून है। संविधान के प्रावधानों के विरुद्ध किसी भी प्रकार के कानून का निर्माण संसद या राज्य विधानमंडलों द्वारा संभव नहीं है। संसद व विधानमंडल एक दूसरे के अधिकार क्षेत्र में अतिक्रमण नहीं कर सकते। यदि ऐसा करते हैं तो न्यायपालिका द्वारा ऐसे कानूनों को अवैध घोषित करके रद्द किया जा सकता है। अर्थात कहने का मतलब यह है कि संसद और राज्य के जो विधानमंडल वो एक दूसरे के अधिकार क्षेत्र में अतिक्रमण नहीं करेंगे। यदि वो करेंगे, ऐसा करते हैं तो न्यायपालिका द्वारा ऐसे कानूनों को अवैध घोषित कर दिया जाएगा। इसलिए हम कह सकते हैं कि संविधान की सर्वोच्चता है यहाँ। स्वतंत्र न्यायपालिका, स्वतंत्र न्यायपालिका। भारतीय संविधान द्वारा स्वतंत्र न्यायपालिका की व्यवस्था संविधान के रक्षक के रूप में की गई है। किसके रूप में की गई है? संविधान के रक्षक। संविधान की रक्षा न्यायपालिका करती है, इसलिए न्यायपालिका को स्वतंत्र रखा रखा गया है। न्यायपालिका नागरिकों के अधिकारों की रक्षा करती है। कार्यपालिका विधायिका, यदि कार्यपालिका और विधायिका निरंकुश हो जाती है तो उनको अंकुश न्यायपालिका लगाती है। न्यायपालिका केंद्र और राज्यों के बीच, केंद्र और राज्यों में संतुलन स्थापित करती है तथा दोनों के मध्य यदि किसी प्रकार का कोई विवाद हो जाता है तो उनका निपटारा न्यायपालिका करती है। संविधान द्वारा सर्वोच्च न्यायपालिका तथा एक सर्वोच्च न्यायपालिका तथा राज्यों के लिए उच्च न्यायपालिकाओं की व्यवस्था की गई है, जो संसद तथा विधायिका द्वारा संविधान के विरुद्ध पारित कानूनों को अवैध, असंवैधानिक घोषित कर सकते हैं। संविधान के प्रावधानों के विपरीत किसी कार्यपालिका आदेश को न्यायपालिका द्वारा अघोषित किया जा सकता है, इसलिए स्वतंत्र न्यायपालिका की व्यवस्था की गई है। छठा है संविधान संशोधन प्रक्रिया। भारतीय संविधान द्वारा संवैधानिक कानूनों तथा साधारण कानूनों को अलग अलग किया गया है। संवैधानिक कानून और साधारण कानून दोनों अलग अलग किए गए हैं। संवैधानिक कानूनों के निर्माण व संशोधन की प्रक्रिया स्पष्ट वर्णन किया गया है, इनका वर्णन स्पष्ट किया गया है। संविधान संशोधन के लिए तीन प्रकार की व्यवस्थाएँ की गई हैं। संविधान संशोधन के लिए कितनी व्यवस्थाएँ हैं? तीन प्रकार की। पहली व्यवस्था है संसद के सामान्य बहुमत से संविधान का अधिकांश भाग संशोधित किया जा सकता है। पहली व्यवस्था क्या है? संसद के साधारण बहुमत से संविधान का अधिकांश भाग संशोधित किया जा सकता है। <coughs> संविधान का कुछ भाग ऐसा है जो दूसरी व्यवस्था है जो संसद के दोनों सदनों के अलग अलग रूप में पूर्ण बहुमत व उपस्थित सदस्यों के दो तिहाई बहुमत द्वारा संशोधित किया जा सकता है। और तीसरी जो प्रक्रिया है इसमें संविधान संशोधन के लिए संसद के दोनों सदनों के पूर्ण बहुमत, संसद के दोनों सदनों का पूर्ण बहुमत, उपस्थित सदस्यों के दो तिहाई बहुमत तथा आधे राज्यों के विधानमंडलों की सहमति आवश्यक है।
कुल मिलाकर ये व्यवस्थाएँ जो संघ तथा राज्य दोनों को प्रभावित करती है, दोनों को के समर्थन द्वारा ही संशोधित किया जा सकता है। इसलिए हम कह सकते हैं कि भारतीय संविधान कठोर संविधान है, क्योंकि संशोधन प्रक्रिया में तीन वो अपनाए गए हैं। एक तो साधारण बहुमत द्वारा, दूसरा संसद के दोनों सदनों के दो तिहाई बहुमत और उपस्थित सदस्यों के दो तिहाई समर्थन, और तीसरा संसद के दो तिहाई बहुमत और उपस्थित सदस्यों के पूर्ण बहुमत और आधे राज्यों के विधानमंडलों द्वारा इसकी सहमति आवश्यक है। इसलिए संविधान संशोधन की प्रक्रिया जटिल है। सातवां, उच्च सदन की व्यवस्था। भारतीय संसद द्विसदनात्मक है, जिसमें दो सदन है, एक तो लोकसभा है, एक राज्यसभा। लोकसभा और राज्यसभा। राज्यसभा उच्च सदन है। उच्च सदन द्वारा उस सदन यानी उसके द्वारा राज्यों का प्रतिनिधित्व किया जाता है। जो राज्यसभा में जो लोग चुन के आते हैं वो किससे चुन के आते हैं? राज्यों से चुन के आते हैं, राज्यों का प्रतिनिधित्व करते हैं। और जो लोकसभा है उसमें प्रत्यक्ष रूप से जनता के द्वारा चुने जाते हैं। पर प्रतिनिधियों की विशेषता यह है कि वह राज्य की समानता के सिद्धांत पर आधारित न होकर जनसंख्या के आधार पर। तो ये जनसंख्या के आधार पर उच्च सदन के जो सदस्य हैं, जो राज्यों से चुन के आते हैं, जो राज्यों का प्रतिनिधित्व करते हैं, ये वहाँ की जनसंख्या के आधार पर चुने जाते हैं। तो विद्यार्थियों, ये संघीय व्यवस्था के कुछ लक्षण थे जो मैंने आपको बताए। अब अगले बार जो हम पढ़ेंगे वो भारतीय संविधान में एकात्मक लक्षण क्या क्या है उनके बारे में आपको बताया जाएगा। तो आज केवल संघीय व्यवस्था के बारे में ही अपन अध्ययन किया है और यहीं अब समाप्त किया जाता है।